नमस्कार, GST के मास्टर क्लास के दूसरे दिन आप सभी का स्वागत है। इस कारक्रम में शामिल होंगे। आज का जो पूरा सेशन है वो इन्वाइसिंग और ट्रांजिशन इस मुद्दे पर आधारित है। इस प्रोग्राम को लाइफ देख रहे हैं उनका भी स्वागत और यहां पर जो बैठी जनता, जो ट्रेडर्स, विभाग के अधिकारी और जो मीडिया के बंदू हैं आप सभी का स्वागत है। राजर स्वसाचिव स्री हस्मुक अधिया जी से मैं निवेदिन करता हूँ कि वो अपने इनिशिल निमार्स के बाद जो आज का प्रेजेंटरिशन है उसकी एक तरह से गाइडेंस दिया में। आज का जुद्वितिय GST की मास्टर क्लास में आप सबका स्वागत है। आज का जो विशे है वो दो विशे के उपर हमारा क्लास होने जा रहा है। एक विशे है ट्रॉंजीशन का और दूसरा है इनवोइस का। तर्णिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस ने बिजनस की, उसको हम नए रेजीम में कैसे उपयोग में ला सकते हैं, तो उसका विशे को हम transition का विशे कहते हैं, उसके बारे में काफी सारी लोगों को प्रशना है, कुछ लोग कह रहे हैं कि मेरी item पहले ही exam थी, अब tax में आ गई है, तो मुझे क्या input tax credit का कोई benefit मिलेगा पुरान इस्टोक के उपर, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मेरा unit exam था, लेकिन item exam नहीं थी, तो क्या मुझे input tax credit मिलेगी, इस तरह के अलग-अलग के काफी सवाल लोगों के मन में है, उसका समादान हम को आज इस presentation में करना है, उसी तरह से invoice में भी जिसको हम bill कहते हैं, कहते है न कि व्यापारी अपना bill book छपाता है, invoice देता है, तो invoice के अंदर भी क्या-क्या detail होनी चाहिए, उसके लिए कोई particular, कोई pro forma सरकार ने दिया है कि नहीं, उसके पारे में भी लोगों को बड़ी जिग्यासा है, और एक सबसे बड़ी जिग्यासा है कि जो एक नया provision आया है, कि अगर आप unregistered dealer से खरीद रहें, तो registered dealer को reverse charge में tax परने की एक provision आई है, तो उसके मामले में भी लोगों को बड़ी उलजन है, कि उसका invoice हम कैसे बनाएंगे, कब बनाएंगे, किस तरह से करेंगे, तो वो सब प्रश्न भी है, और invoice बनाने की तारीख वो भी एक important मसला होता है क्योंकि point of taxability, आपको tax कब लगेगा, वो भी उसके साथ जुड़ा हुआ विशय है, तो ये सब मामलों का आज खुलासा हम करेंगे, हमारे साथ मुझे खुशी है, अपने परिचे करा आते हुए, उपेंदर गुपता है, जो कि policy wing के commissioner है, और ये GST का law और rules वग़रा बनाने में भी इनका बड़ा सा योग रहा है, और वो आपको बहुत बारिकाई से, लेकिन बहुत सरल बासा में, प्रश्ण और उत्तर उनके मादियम से ही आपको पुरा विशय को समझाएंगे, मैं उपेंदर से विनन्ति करूँ कूँँ. नमस्कार, transition issue एक बहुत ही एहम issue है, क्योंकि आज जो हमारे पास credit available है, वो हम GST रिजीम में कैसे ले सकते हैं, किन conditions में मिल सकता है, उसके लिए section 140 से 143 जो CGST Act है, उसमें बहुत detail provision किये गए तो एक-एक situation को हम देखते हैं, कि हर situation में मुझे किस चीज का credit मिलेगा, मैं carry over ले सकता हूँ या नहीं ले सकता हूँ, और कौन सी उनके लिए क्या-क्या conditions है, तो पहली situation यह है कि आज मैं registered हूँ GST में, और GST में मैं, GST से पहले मैं registered हूँ central exercise में, या WET में, या service tax में, और GST में भी मैं as normal taxpayer register हो रहा हूँ, composition नहीं normal taxpayer register हो रहा हूँ, तो उस situation में म आज return file करेंगे, central exercise में भी, service tax में भी, 30 जून की return file होगी, वो जुलाई के महीने में file होगी, तो उस return में, जो भी closing balance होगा, उसका आप opening balance के रूप में, GST में, उसका credit carry over कर सकते हैं, जो आपका electronic credit register होगा, उसमें आप उस credit को ले सकते हैं, तो उसके लिए क्या-क्या आपको पूरा कलना होगा, एक तो जैसा मैंने पहले कहा कि आपको normal taxpayer registration होगा, register कलना पड़ेगा, ना कि yes, composition taxpayer, दूसरी उसमें condition ये है कि आपके पास closing balance तो है, लेकिन उन चीजों से related closing balance है, जो GST में उसका ITC मिलता है, for example, CES है, जैसे CES का closing balance है, आपकी return में, तो किक्टिशी कल्यान says है, या education says है, उसका credit क्योंकि GST में available नहीं है, तो balance होते हुए भी आप उसका credit नहीं ले सकते हैं, GST में, तीसरी चीज जो condition law में रखी गई है, वो ये रखी गई है, कि आपने अपने पिछले 6 महीनों की return submit की हुई है, इसका मतलब January से June तक की return आपकी submit होनी चाहिए, तब आपको credit carry over कर सकते हैं, और कितना credit आप लेंगे, उसके लिए एक GST rules में एक form रखा गया है, जिसको हम GST trend 1 बोलते हैं, और उसकी table 5 में, आपको सिरफ declare कलना है, कि मेरा closing balance इतना था और मेरा opening balance इतना हो गया, वो trend 1 जो है, आपको एकदम submit कलने की ज़ूरत नहीं है, आप उसक किया गया है, कि उसको commissioner उस period को extend भी कर सकता है, ऐसी भी condition नहीं है, कि आप एक ही बार submit कर सकते हैं, अगर आपने submit कल दिया, फिर आपको कोई और गलती नजर आई, क्योंकि आप return revise कर सकते हैं, central exercise में भी return revise कलने का provision है, VAT में भी है, service tax में भी है, तो अगर आपने return revise की अपनी तो आप trend 1 में जो declare किया, उसकी value को भी आप revise कर सकते हैं, तो जितना आपका closing balance है, उतना आप carry over कर सकते हैं, दूसरी situation ऐसी है कि capital goods आपने खरीदे थे 30 जून से पहले, अब central exercise में और service tax में हम 50% credit आज ले सकते हैं, 50% credit हम अगले वर्ष में ले सकते हैं, तो जो return में आपका balance होगा उससे related, वो आपका सिरफ 50% होगा, तो जो बाकी बचा हुआ 50% है, उसका क्या होगा, क्योंकि वो return में तो होगा नहीं, तो उसके लिए ये situation रखी गई है, जो provision किया गया है, वो ये है, कि आप उस remaining amount जो आपने नहीं लिया था पिछले वित्य वर्ष में, और वो return मे भी नहीं आ रहा है, इसलिए उतना amount का credit आप ले सकते हैं, और उसके लिए आपको trans one भलना पड़ेगा, उसकी table six है, उसमें आप information भल देंगे, यहां मैं ये भी clear कलना चाहूँगा, कि कोई भी प्रवधान ऐसा नहीं है, कि हम उसको verify करेंगे, तब आप credit लेंगे, आप credit सि permit कलने पे ही ले सकते हैं, बाद में अगर department चाहेगा किसी particular situation में तो verification कर सकते हैं, लेकिन generally हम verification नहीं करेंगे, यह self assessed tax है, आप जितना आप declare करेंगे, आप उतना credit ले सकते हैं, अब उसके बाद दो तिन situation एक साथ हम देखते हैं, तीसरी situation ऐसी है कि जहां पर मैं आज registered ही नही नहीं था, क्योंकि मेरी जो है, जो मैं बनाता था, या तो मैं डेर कलोर से कम था, उस situation में क्या होगा, या मैं सारे exempted products बनाता था, मैं dutyable कोई भी नहीं बनाता था, तो उसमें क्या मुझे credit मिलेगा, आपके पास जो stock होगा 30 जून को, वो raw material का stock होगा, आपके पास finished goods का stock हो या semi-processed goods होगी, तो जो provision किया गया है law में वो ये है कि अगर आपके पास ऐसा stock है और आप अनरजिस्टर यूनिट थे, central exercise में या वैट में, तो आपको credit उतना मिलेगा, जितना आपका inputs जो है stock में पढ़ा हुआ है, और inputs जो कि आपने finished goods जो आपके पास stock में पढ़े हुए है, उससे related जो inputs यूज हुआ होगा उस finished goods को बनाने में, उससे related आपको credit मिलेगा, लेकिन उसके लिए कुछ condition निर्दादित की गई है, वो तीन situation की condition में आपको आगे बताओ, चौती situation ये है कि जहां पर मैं आज composition taxpayer के रूप में registered था, जरनली ये वैट में होगा, central exercise में, तो उस situation में क्या होगा, कि मैं पहले composition taxpayer था, अब मैं GST में as normal taxpayer registered हो रहा हूँ, उस situation में क्या होगा, इस situation में भी जो आपके पास stock पड़ा होगा, उसमें जो inputs use हुए होगे, या inputs as such आपके पास पड़े होगे, उससे related जितना भी credit होगा, वो भी आपको मिलेगा, conditions मैं अभी, जै जहां पर मैं dutyable भी बनाता था, exempt भी बनाता था, तो जो मैं dutyable बनाता था, उससे related तो मैं credit भी ले रहा था, उससे related inputs का मेरा credit return में भी आ रहा था, और वो मेरा return में जो credit आ रहा था, जो पहली situation हमने discuss की थी, उससे मेरे को transfer हो गया था, मेरे electronic credit लेकिन ऐसी situation जहां पर मैं दोन इंपुट्स से या उसमें जो उन एक्जम्टेड गुड्स, जो फिनिश गुड्स से उसमें जो इंपुड्स यूज़ वे हुए थे उससे रिलेटिड मेरे को क्रेडिट आज नहीं मिलता था, लेकिन जी एस टी में वो गुड्स टैक्सेबल हो रही हैं, तो उस सिचुएशन में मुझको क्या credit मिलेगा वही credit मिलेगा जैसा पहले हमने दो situation में देखा कि जितने inputs आपके पास stock में हैं उसका credit मिलेगा inputs जो finished goods या semi finished goods जो आपके stock में हैं जो अभी clear नहीं हुए है factory से उसमें जो inputs हैं उससे related credit मिलेगा और उसके लिए conditions हैं तो हमने देखा कि यह जो तीन situation है मैं completely exempt था मैं composition dealer था अब मैं taxable हो रहा हूँ मैं पहले exempt था अब मेरी goods जो हैं वो taxable हो रही है या मैं taxable और exempt दोनो activity कलता था अब मेरी दोनो activity taxable हो रही है इसके लिए मुझे credit क्या मिलेगा credit मिलेगा input से related जो मेरे stock में है और जो inputs जो finished goods जो stock में है उसमें जो inputs यूज हूए है उससे related credit मिलेगा यहाँ पर यह बात notice कलने की है कि यहाँ पर हम credit जो है वो पहली दो situations में जहाँ पर मैं exempted और taxable को छोड़ के जहाँ मैं exempted completely exempt था यहाँ मैं composition था आज मुझे capital goods का credit नहीं मिलता है तो इन दोनों situation में capital goods का credit नहीं मिलेगा मुझे मिलेगा सिरफ inputs से related credit और दूसरी situation की input service से related credit भी मुझे नहीं मिलेगा जो की capital goods का जो credit है वो भी मिलेगा क्योंकि आज के law में अगर मैं दोनों चीजे कलता हूँ taxable और exempted दोनों activities कलता हूँ तो मुझे credit पूरा मिलता है capital goods का तो जो capital goods का closing balance होगा वो मेरी return से ही आ रहा होगा क्योंकि मैं return में मैंने credit लिया होगा या अगर मैंने पिछले साल में ही खरीदी थी ऐसी capital goods तो मैंने 50% लिया होगा तो 50% credit मेरा situation number 2 जो हमने पहले discuss की थी उससे आ रहा होगा अब इन तीनों situation में क्या conditions हैं जिनको मुझे ध्यान में रखना है credit लेने के लिए पीछे और पीचे आगे चलिए इसमें जो है condition जो पूरा करना है वो यह है कि मैं जो inputs हैं वो मैं जिसमें मैं credit ले रहा हूँ और यह मुझे stock से credit मिल ला है तो stock से जो credit मिल ला है उसका credit जो है मेरे को जो मेरे पास जो inputs मैं use कर रहा हूँ उससे related मुझे credit मिलना है उससे related मुझे declaration देनी है टेबल नमबर सेवन ट्रांस वन में चिरह मुझे डिक्लेरेशन देनी है कि मेरे पास इतना स्टॉक है अगर ऐसा इंपुट्स इसमें यूज हुआ हुआ है या इंपुट्स जो मेरे स्टॉक में पड़े हैं जिनमें कि मैं यूज नहीं करूंगा टेक्सेबल सप्लाइस को कलने के लिए तो उसका क्रेडिट मुझे नहीं मिलेगा दूसरी सिच्वेशन जो मुझे दूसी कंडिशन जो मुझे पूरी कलने है वो ये कि उन इंपुट्स पे मुझे क्रेडिट मिलने की eligibility होनी चाहिए GST रिजीम में अगर कोई ऐसा item है मेरे stock में जिसमें या तो पहले credit नहीं मिलता था या मिलता था वो इस relevant है relevant ये है कि वो inputs जो है उसके लिए उस पे credit के लिए में GST रिजीम में eligible होना चाहिए credit लेने के लिए तीसरी और जो सबसे मुख्य condition है वो ये है कि मेरे पास duty paying documents होने चाहिए उससे related credit लेने के लिए क्योंकि मैं exempted था हो सकता है मेरे पास duty paying document ना हो इसलिए एक notification जारी किया गया है central exercise में जिसका notification number 21 बटा 2017 है जो कि 30 June को जारी किया गया उसमें एक हमने नया document prescribe किया है जिसको हम बोले credit transfer document इस credit transfer document को use करके हाला कि आपके पास duty paying documents हो सकता है ना हो तो उस situation में आप ये credit transfer document use कर सकते हैं अपने manufacturer से जिससे आपने माल खरीदा था वो issue करेगा इस credit को उसके लिए दो चार conditions है तो CTD की जो condition है मैं अभी आता हूँ उसके ओपर next जो condition पूरी करनी है वो ये है कि जिन invoice में credit लेना चाहता हूँ वो एक साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए क्योंकि मैं एक जुलाई को credit ले रहा हूँ तो 30 जून 2016 से पुरानी invoice नहीं होनी चाहिए अगर वो duty paying document 30 जून 2016 से पुराना है तो मुझे मैं उस document के ओपर credit लेने के लिए हगदार नहीं रहूँगा और last situation जो मैंने कहा वो ये कि मुझे declaration देनी है stop की वो table 7 और जो form है GST trend 1 जो CGST rules का part है उसमें मुझे declaration और इसके लिए भी condition वही है कि तीन महिने में मतलब 30 सितंबल तक declaration देनी है इस date को बढ़ाया भी जा सकता है और अगर कुछ गलती हुई तो इस table 7 को revise भी किया जा सकता है अब मैं credit transfer document के बारे में कुछ परकाश डलना चाहूँगा ये credit transfer document क्या चीज़ है ये जानना ज़ूरी है कि ये credit transfer document excise act में जारी किया गया है जैसा मैंने पहले कहा notification number 21 बटा 17 से ये credit transfer document जो है manufacturer से हम जारी करा सकते हैं और ये imported goods के लिए नहीं है और अगर 25,000 रुपे पर पीस से value जादा है तो उस case में हम लोग इसको जारी करा सकते हैं और 45 दिन के अंदर manufacturer से जारी करा सकते हैं और उसके बेस पे में पास duty paying document नहीं होंगे तो मैं उसका credit ले सकता हूँ ये credit transfer document मैं use करूंगा अगर में पास duty paying documents नहीं हैं लेकिन credit transfer document की जो credit transfer document पे मुझे credit मिलेगा ये मैं credit transfer document यूज करूंगा अगर मैं trader हूँ अगर मैं manufacturer हूँ तो मैं credit transfer document यूज नहीं कर सकता हूँ ये भी एक जानना जहूरी है तो जो manufacturer है जो मैं पहले exempted था या मैं dutyable और exempted बना रहा था मैं composition से normal taxpayer आ रहा हूँ उन सब situation में मुझे credit मिलेगा अगर मेरे पास duty paying documents है और उस चीज पे मिलेगा जिसका मेरे पास raw material अवेल जो inputs मेरे stock में है या inputs मेरे पास finish goods में अब अगर हम trader की बात करें trader जो है आज central exercise में उसको central exercise duty pay कलना नहीं होता है इसलिए उसको कोई उसके पास central exercise document नहीं होते हैं तो उसको कैसे credit मिलेगा एक तो हम CTD के base कर सकते हैं जैसे मैंने पहले discuss किया और अगर CTD भी नहीं है तो हमने DIM credit का provision किया है अगर आप GST में 18% या 28% वाले slab का माल बेसते हैं तो 60% credit मिलेगा और अगर 5 या 12% वाले का बेसते हैं तो 40% लेगा ये सिरफ trader के लिए facility है manufacturer के लिए नहीं है ये बात नोट करने की और इसमें जो और condition है वो ये है कि मुझे GST trend 2 के में GST trend 2 में declaration देना होगा और ये जो मेरे को credit मिलेगा मेरे को उस महीने में मिलेगा जिस महीने में मैं goods बेचूंगा और ये scheme 6 महीने के लिए valid है अब अगर मैं पहले वैट में registered था तो क्या मुझे CST का credit मिलेगा तो उसका CST का कोई credit नहीं मिलेगा मुझे वैट का credit मिलेगा और जो CST के जो forms थे C form, F form, H form उससे related credit मिलेगा उससे credit नहीं मिलेगा जब वो forms आप submit कल देंगे तो उसके बारे में उसका refund मिलेगा next situation है कि मैं पहले ISD के तोर पे registered था तो क्या मैं मेरे को अगर invoice जो है जुलाई के महीने में मिली तो क्या मैं ISD के रॉप में उन invoice जो service tax की invoice मेरे को जुलाई के महीने में मिली मैं credit transfer कर सकता हूँ तो provision किया गया है कि आप उसका भी credit आप transfer कर सकते हैं जिनको आप जो eligible है credit transfer के लिए next situation है कि मैं आज centrally registered था service tax में centrally registered था अब GST में centralized registration का कोई प्रवधा नहीं है तो जो मेरी input का credit था मेरी return एक ही common थी तो एक ही जगा मेरा पूरा credit था तो क्या मैं जब registration लूँगा और हर statement लूँगा तो उसका credit मेरे को एक ही जगा मिलेगा जा मैं centrally registered हूँ या मेरे को बाकी जगा भी मिलेगा तो प्रवधान किया गया है कि आप जो है जो भी पहले आपने premises दिखाए हूँ ती centralized registration में उसमें आप transfer कर सकते हैं और वो declaration आप information उसकी information आप declare file कर सकते हैं in GST trend 1 table 8 next situation है कि मेरी मैं GST में तो migrate हो गया लेकिन मेरे कुछ refund claim pending है मेरी कुछ demand pending है मेरी कुछ appeal pending है तो उस situation में क्या होगा तो प्रवधान ये है laws में कि अगर आपका जो है refund बनता है तो existing law मतलब central exercise law, wet law, service tax law में decide होगा और अगर उसमें आपको refund बनता है तो हम cash में भी refund देंगे हाला कि आज cash में refund नहीं मिलता है central exercise और service tax में लेकिन GST में हमने प्रवधान किया है कि आपको refund भी मिल जाएगा और अगर recovery होनी है किसी चीज में क्योंकि मेरी appeal reject हो गई या against demand create हो गई तो उस situation में हमने प्रवधान किया हुआ law में कि या तो पहले हम existing law में recovery करने की कोशिश करेंगे और अगर existing law में नहीं कर पाएंगे तो हम GST law में करेंगे next situation है कि मैंने contact एक जुलाई से पहले किया था लेकिन supply मैंने एक जुलाई के बात की तो क्या मुझे GST देना है या मुझे पुराना tax देना है तो इसके बारे में provision है कि मुझे GST देना है अगर मैंने पुराने law में tax central exercise या service tax या बैट नहीं दिया हुए तो ये transition provision से related जानकारियां थी अब मैं tax invoice की बात करता हूँ तो tax invoice में अगर हम बात करें तो tax invoice कौन invoice issue कर सकता है tax invoice registered person issue कर सकता है जिसने registration लिया हो है और वो दो situation में कर सकता है या तो वो supply कर रहा है तब वो register तब जो है वो invoice issue करेगा और या वो service receive कर रहा है unregistered person से तो अगर मैं supply कर रहा हूँ तो उसमें भी एक exclusion रखा हुआ है कि अगर मैं ऐसी supply करता हूँ जिसकी value 200 रुपे से कम है और वो B2B supply नहीं है कोई consumer आ रहा है मेरे पास और मेरे से वो goods या services ले रहा है जिसकी value 200 रुपे से कम है और वो invoice insist नहीं कर रहा है तो मैं invoice individual invoice issue ना करके मैं supply कर दूँगा और end of the day मैं एक consolidated invoice issue कर दूँगा जितनी भी ऐसी supply मैंने की है जिसकी मैंने दिन के दौरान में invoice issue नहीं की थी जहां तक as recipient मुझे invoice issue कलने की बात है तो मुझे ये invoice issue कलनी है उन cases में और उस समय issue कलनी है जब मैं goods या services receive कर रहा हूँ यहां पर एक important provision जैसा रज़े सचेस ने पहले कहा था कि हमने यहां पर provision किया है कि आपको invoice तो issue कलनी है लेकिन यह एक बहुत ही ज़्यादा compliance burden आ रहा था तो 9-4 में हमने एक exemption दी है अगर आप 5000 रुपे तक का समान खरीदते हैं एक या एक से ज़्यादा unregistered supplier से तो वो exempt है कोई GST नहीं देना है लेकिन अगर 5000 रुपे से ज़्यादा की purchase है unregistered person से तो क्या हर समय जब मैं purchase करूँगा मुझे invoice issue कलनी है ऐसा नहीं है आपको invoice issue कलनी है तब महीने के अंत में तो महीने के दौरान में ऐसी purchase जो 5000 पर डे from one or more supplier थी उसकी एक consolidate invoice issue करके month end में आप tax दे सकते हैं tax तो 20 of the following month को ही देना है लेकिन invoice जो है आप last day of the month को दे सकते हैं tax invoice में क्या important items हैं जो होने चाहिए एक तो supplier का gst in होना चाहिए serial number invoice का होना चाहिए date of issue होनी चाहिए recipient अगर registered है तो उसका gst in होना चाहिए क्योंकि उसको credit मिलना है और अगर वो registered नहीं है तो name और address होना चाहिए hsn code होना चाहिए hsn code 2 digit होगा जा 4 digit होगा या 6 digit होगा वो मैंने आगे एक slide में रखा है description of goods या services होना चाहिए और अगर मैं goods बेच रहा हूँ तो quantity होनी चाहिए और क्या होना चाहिए value of supply होनी चाहिए taxable value of supply होनी चाहिए tax rate central tax और state tax का क्या rate है या integrated tax का क्या rate है और अगर sex लग रहा है तो sex का क्या rate है amount of tax कितना है वो होगा place of supply मुझे declare करनी है कि place of supply मेरी क्या है और अगर place of supply और address of delivery bill to ship to cases को handle करने के लिए provision रखा गया है कि bill to so and so, ship to so and so उस case में मुझे address of delivery देना है और मुझे ये declare करना है कि क्या मुझे reverse charge पर tax तो नहीं देना है इस invoice पर क्या मेरे buyer को तो नहीं देना है और last जो है उसमे signature of authorized signature है यहां पे काफी ब्रहांतिया है कि हम e-invice ही issue कर सकते है या digital signature authorized signature के होना चाहिए ऐसा कोई प्रवधान law में नहीं है आप manual invoice भी दे सकते है आप बिना digital signature के भी invoice issue कर सकते है जो requirement है B2B में supply upload करने की वो कुछ particular detail ही upload करनी है ना कि पूरी invoice तो इस तरह की कोई invoice लगेगी अगर हम देखेंगे या आप बाद में देख सकते हैं जो जो circle है यह important चीजे हैं जो की invoice में नजर आएंगी HSN code जो है वो कितने digit तक देना है उसका हमने एक notification जारी किया 12 बटा 2017 28 जून को उसमें हमने बोला कि अगर आपकी टलनोवर 1.5 करोड तक है तो आपको HSN code देना ही नहीं है ना तो आपको invoice में देना है ना आपको return में देना है अगर आपकी डेड़ से 5 करोड तक की टलनोवर है annual टलनोवर तो आपको 2 डिजिट पे देना है और अगर 5 करोड से जादा है तो 4 डिजिट पे देना है invoice कैसे race करेंगे invoice race करने में अगर goods आप सप्लाई कर रहे हैं तो invoice triplicate में issue होगी और अगर आप services अप्लाई कर रहे हैं तो duplicate में होगी अगर goods के case में original copy recipient के लिए होगी जो आपका बायर है duplicate copy transporter को दी जाएगी जो की goods के साथ carry करेगा duplicate copy मेरी office copy होगी और अगर जो supply of services के case में duplicate में होगी original मेरे बायर के लिए होगी duplicate मेरी खुद की copy होगी जो एक हमने आज कई राजों में और center में भी invoice का number बताना होता है तो GSTR 1 जो की अब भी file नहीं करनी है जैसा आप सबको वधियत है कि दो महीने बाद GSTR 1, 2, 3 का provision आएगा GSTR 3 भी file करनी है लेकिन जब GSTR 1 का provision आएगा तो आपने महीने के दौरान में normal taxpayer ने और composition taxpayer ने quarter के दौरान में कितनी invoice issue करी है from which number to which number वो एक table में information भलनी है invoice कब raise करनी है अगर मैं taxable supply कर रहा हूँ तब करनी है goods के case में अगर goods तब moment involved है तो जब मैं remove कर रहा हूँ goods तब करनी है अगर moment of goods नहीं है तो जब मैं delivery कर रहा हूँ अपने customer को तब करनी है और अगर return sale or return है तो उस case में within six months में को invoice issue करनी है services के case में क्योंकि ये पता नहीं चलता है कि किस time service issue हुई तो 30 days of supply of service के दो within 30 days मुझे invoice issue करनी है ये आज का प्रवधान है जो service tax में भी है insurance और banking company को 45 दिन का time दिया गया है invoice issue करने का कुछ special cases invoice rules में रखे गए हैं उस case में आपको invoice ना देके कुछ दूसरे document issue करने है तो पहला document है bill of supply अगर आप exempted goods sale कर रहे हैं या service कर रहे हैं तो आपको bill of supply देना है या अगर आप composition taxpayer है तो भी आपको bill of supply देना है tax invoice नहीं देनी है revised invoice का provision है मैंने registration के लिए apply किया मुझे registration नहीं मिला और मैंने 30 दिन में ही registration apply कर दिया था तो उस दोरान में मैं tax invoice issue नहीं कर सकता हूँ जब मेरे को registration मिल जाएगा तो मैं revised invoice issue कर सकता हूँ जो मैंने already पहले bill of supply issue किया था उसके against अगर मेरे को advance payment मिल ला है तो मैं receipt voucher issue करूँगा अगर मेरे को advance payment मिला था और मैं वो वापस लटा रहा हूँ तो मुझे refund voucher issue करूँगा input service distributor के case में ISD invoice का एक अलग performer है उसमें दूँगा और insurance company के लिए हमने बोला की insurance policy को ही हम invoice माल लेंगे banking company को बोला bank statement को ही हम invoice माल लेंगे transporter के case में हमने बोला की जो consignment note issue होता है उसको हम invoice माल लेंगे और airlines के case में हमने बोला जो ticket issue होगी उसको ही हम invoice माल लेंगे आपको invoice issue कलने की जहूरत नहीं है कुछ तीन situations ऐसी हैं जहां पर कि हमें यह नहीं पता चलता है कि हमने कितना supply किया तो उस case में delivery चलान का प्रवधान है invoice rules में वो तीन situations हैं कि अगर मैं liquid gas supply कर रहा हूँ मैं job work के लिए समान भेज रहा हूँ या मैं समान तो भेज रहा हूँ लेकिन supply नहीं है goods on approval basis भेज रहा हूँ तो उस case में delivery चलानी शू करूँगा और export invoice के case में मैं normal invoice issue करूँगा लेकिन मैं उस पे लिखूँगा कि supply meant for export उतना लिखके मैं invoice issue कर दूँगा वो export invoice मानी जाएगी इसके अलावा credit note और debit note का भी provision law में किया हूआ है मुझे कब credit note issue करना है credit note issue करना है अगर मैं already tax invoice issue कर चुका हूँ और किसी कारण से taxable value या जो मैं उस पे tax charge हुआ हुआ है वो उसको वो ज्यादा हो गया उसको कम करना है goods वापस आ रही है उस situation में या मैंने goods और services तो supply कर दी लेकिन recipient को deficient मिली 100 पीज भेजे थे उसको 80 मिले इन situations में मैं credit note issue करूँगा और उन credit note को मैं GST portal में upload करूँगा दिखाई थी उस liability को मैं कम कर सकता हूँ लेकिन liability मैं कम तभी कर सकता हूँ अगर मैंने credit note 30 सितंबर तक अगले साल की 30 सितंबर तक issue किया गया अगर मैंने 30 सितंबर के बात किया तो मैं tax credit note तो issue कर सकता हूँ लेकिन मैं अपनी liability कम नहीं कर सकता हूँ और दूसरी situation यह है कि मेरी liability, supplier की liability तभी कम होगी, जब recipient ने credit अगर लिया हो तो वो reverse कर दे, otherwise टेक्स जो supplier है वो अपनी liability कम नहीं कर सकता है, credit note issue कर सकता है, लेकिन liability कम नहीं कर सकता है, और last situation है debit note कि मैं debit note कभ issue कर सकता हूँ, मैंने invoice तो issue कर दी, लेकिन किसी कारण से जो है वो क हो गई थी, अब मुझे वो value बढ़ानी है, value बढ़ानी है, या tax liability बढ़ानी है, उस case में debit note issue कर सकता हूँ, और इस case में कोई ऐसी restriction नहीं है कि मुझे अगले साल 30 सितंबल तक देना है, यह जितने भी rules हैं, law है, और बहुत सारा material हमारी website पे है, जिसका URL www.cbec.gov.in है, और एक में एड करूँगा कि जो हमारी CBEC की website है, उसके उपर एक, I hope कि by now it is uploaded, एक search function भी हमने आज upload किया है, कि कोई भी जगती अगर अपनी commodity का HSN code या उसका rate of taxation क्या है, जानना चाहता है, क्योंकि HSN commodity 11,000 commodity total है, उसका 8 digits तक का code होता है, तो उसके लिए अगर वो type करेंगे, for example, if he wants to type plastic, या particular item of plastic, तो he can type it and immediately उस item का HSN code और rate जो है, वो आपको मिल जाएगा, इस तरह की एक सुईधा website पे, या तो आज साम तक उपलब्द हो जाएगी, वो आज upload कर है उसको. अब सवाल और जवाब का सिसला शुरू करते हैं, इनवाइसिंग पर पहले सवाल लेंगे, पहला सवाल हमारे पास आया है, कि मुझे अभी तक मेरा GST, I.N. नहीं मिला है, तो क्या स्थिती में मैं इनवाइसेज इशू कर सकता हूँ, और कैसे किया जाए अगर ऐसा नहीं ह इस स्थिती में अगर आपके पास PID है, तो जैसा कल की क्लास में भी बताया गया था कि वो PID ही आपका GST होगा, तो आप PID को रैफर करके आप इनवाइस इशू कर सकते हैं, PID क्योंकि GST होगा तो आप अपनी इनवाइस बुक भी बनवा सकते हैं, और जब आपको जो है, उस PID के बेस पे आप अपनी इनवाइस इशू कर सकते हैं, जब GST आएगा तो आप GST को डाल के फिर आप रिवाइस इनवाइस इशू कर सकते हैं, तो जैसा मैंने अपनी प्रेजिस्टेशन में कहा था कि आपने रिजिस्टेशन अप्लाई कर दिया, लेकिन आपको रिज इस्टेशन अप्लाई करने में, तो क्या बीच में मैं अपनी माल सप्लाई नहीं कर सकता, आप बिलकुल कर सकते हैं, आप बिल आफ सप्लाई इशू कर देंगे और जब आपको GST मिल जाएगा, तो आप GST इन डाल के रिवाइस इशू कर सकते हैं, जी, दूसरा सवाल, इन इन वाइस में क्या पर्टिकुलर्स होने चाहिए, उसके कुछ मुख्य बिंदू मैंने अपनी प्रेजेंटेशन में भी बताये थे, तो एज लॉंग एज वो सारी पर्टिकुलर्स इन वाइस में हैं, वो वैलिड इन वाइस होगी, कोई भी परफॉर्मा इन वाइस का नह अगर आप रजिस्टर्ट पर्सन हैं, तो आपको टेक्स इन वाइस देना ही है, अगर आप रजिस्टर्ट पर्सन हैं, लेकिन आप टेक्सेबल गुड्स भी बेशते हैं और एक्जम्टेट गुड्स भी बेशते हैं, तो आप जो है, कम्बाइन इन वाइस कर रहें, तो ट अगला सवाल है अलग-अलग टैक्स रेट में अगर मेरे अलग-अलग प्रॉडट्ट्स आते हैं तो क्या उसे एक मिक्स अप्लाई के तौर पर समझा जाएगा या या नि एक ही इन्वाइस होगी या अलग-अलग इन्वाइस मुझे जनरेट करनी होगी अगर आप ऐसे समान बेच रहे हैं जो अलग-अलग टैक्स रेट में आ रहे हैं और आप उसकी वैल्यू भी अलग-अलग दिखा रहे हैं उसका टैक्स रेट भी अलग-अलग है तो आप एक ही इन्वाइस में सारे आइटम्स को लिख सकते हैं उसका क्या टैक्स रेट है वो लिख सकते हैं उसक को में एक सवाल invoice से जुड़ा हुआ हमारे पास है आई ये लेते हैं जो भी invoice से जुड़ा एक सवाल करना चाहते हैं प्लीज क्या microphone प्लीज दे सकते हैं अगला सवाल सार ये है कि जो reverse charge mechanism है क्या उसका invoice में खुद ही एक तरह से issue कर सकता हूँ अगर आप unregistered reverse charge दो तरीके से है एक तो ये है कि supplier registered था वो गुट्चा सर्वेसिस अप्लाई कर रहा है लेकिन tax liability उस पे ना होकर recipient पर है तो tax invoice तो वो issue करेगा जो supplier है मेरे को liability tax pay करने की मेरी है उस case में मुझे invoice जारी नहीं करने है जब मैं उसका payment करूँगा तो मैं payment voucher issue करूँगा और जब मैं payment करूँगा तभी मेरी liability है tax pay करने है दूसरी situation यह है कि मैं unregistered person से खरीद रहा हूँ अगर मैं unregistered person से खरीद रहा हूँ तो जब मेरे को वो समान आएगा तब मेरे को invoice issue करनी है और जब मैं उसका payment करूँगा तो मैं payment voucher भी करूँगा लेकिन यहाँ पर एक बात जो मैंने पहले भी कहा था अपनी presentation के दोरान कि अगर मैं unregistered person से ऐसा समान खरीद रहा हूँ जो कि जिसकी value 5000 रुपे per day से कम है मैं एक या एक से ज़्यादा unregistered supplier से समान ले रहा हूँ उसकी total value 5000 रुपे से कम है तो उसको reverse charge में मुझे कोई tax नहीं देना है तो मुझे उसकी invoice भी जारी नहीं करनी है लेकिन अगर वो 5000 रुपे से ज़्यादा है तो मुझे monthly invoice issue करनी है month end पे पूरे month के दौरान में जो ऐसी situation से ज़्यादा मैंने purchase की जिस पर कि मुझे tax liability आती है मेरी तो मैं consolidate invoice issue कर दूँगा उसमें भी मैं सारे item एक साथ दिखा दूँगा कि ये item unregistered से खरीदा इस पे 5% rate है इस पे 12% rate है like that तो मैं consolidate invoice issue करकर मैं उस पे tax liability अपनी generate कर सकता हूँ और मुझे tax देना है ज इसका tax rate को लेकर है we are the manufacturer of headlamps which is falling under chapter 8512 and its attracts of duty 28% अगर मैं ये tail lamp ये headlamp टेक्टर के लिए sale करता हूँ तो इसकी duty 18% है तो सर मेरा ये question है कि मैं इस पे duty 28% चार्ज करूँ या 18% चार्ज करूँ ये प्रशन जो है वो आज के विशे के साथ सुसंगत नहीं है उसका जवाब हम सब्सक्राइब को लेकर के सवाल है कि जो unregistered supply के साथ में जो credit or debit note जारी किया जाएगा क्या उसके लिए GSTN or ITC claim किया जा सकता है उसके लिए प्रशन क्लियर नहीं है अगर अगर आपने जो है वो unregistered supplier से लिया हुआ समान है उसका credit note debit note हो रहा है तो वो भी invoice की तरह ही निवधारित होगा तो जैसे invoice अब unregistered supplier से खरिते हुए invoice issue का रहें जिन situation में अगर वो ही situation cover होती है तो debit note credit note भी उसी तरह से upload किया जाएगा वो registered person अपनी return में दिखाएगा अब बहुत सारे लोग ये समझना चाहरे हैं कि क्या हम manual invoices भी issue कर सकते हैं या हमें हमेशा electronically ही file करना जरूरी है अगर invoice की बात करें मैंने अपनी presentation में भी कहा था कि आप manual invoice भी दे सकते हैं उसको digital signature भी जहुरत नहीं है ऐसा कहीं law में नहीं लिखा हुआ है कि electronic invoice ही होनी चाहिए जो important है वो यह कि अगर आप B2B supply कर रहे हैं तो आपको कुछ invoice details कुछ details आपको upload करनी है सारी invoice upload नहीं करनी है तो आप manual invoice जारी कर सकते हैं अगला सवाल है जो अभी existing lodge हैं उसके तहत अगर मैं registered हूँ और अपना एक particular serial number अपने bills पे रख रहा हूं तो क्या मैं उसे continue कर सकता हू अपने आने वाले invoices में जो की GST के तहत में जारी करने जा रहा हूं अपने आपका decision है आप नया number शुरू करना चाहते हैं एक July से वो कर सकते हैं अगर आप पुराने को continue करना चाहते हैं वो कर सकते हैं क्योंकि return में आपको बताना है कि मैंने कौन से serial से कौन से serial number तक की invoice इ मुझे कैसे GST के तोर पर register करना होगा क्योंकि बहुत सारे अभी कारोबारी हैं जो अभी registration नहीं कर पाया है और इस चीज का इंपजार कर रहे हैं इसके बारे में तो कल चल्चा हुई थी कि अगर आप already registered हैं तो आपको GSTN पे जाके आपको already PID मिल गया होगा PID के base पे आप अपना business कर सकते हैं और PID को regular registration certificate को convert कराने के लिए आपके पास तीन महीने का समय है उस तीन महीने में आप जो भी information देनी है वो देंगे in the meanwhile जब तक आपको final GST नहीं मिलता है तो भी आप PID के base पे business कर सकते हैं कुछ ऐसे कारोबार जो अभी unconditionally exempted हैं और वो पहले से registered हैं under existing laws तो अगर वो GST में register कराते हैं तो क्या उन्हें input tax credit मिलेगा मिसाल के तौर पर textile sector के लिए अगर जिस चीज़ पर आज duty ही नहीं थी अगर वो exempted था तो उससे related कोई भी credit ना तो input stage का आया हुआ है ना finish goods का आया हुआ है तो उसका credit नहीं मिलेगा SSI exemptions बहुत सारे लोग अभी अभी तक अवेल कर रहे थे जो small and sector small and medium जो entities हैं क्या उन्हें भी register करने पर GST के तहर्त into tax credit का लाव मिलेगा अभी फिलाल वो registered हैं existing laws के तहर्त नहीं अगर वो आज SSI exemption का benefit ले रहे थे तो वो registered नहीं थे तो अपनी presentation में मैंने कहा था कि ऐसी manufacturing unit जो SSI में थी अब taxable हो रही हैं तो जो उनके पास raw material पड़ा है या जो finished goods में raw material यूज हुआ है उससे related credit मिलेगा अगर आपके पास duty paying documents हैं अब ऐसी unit से अगर trader ने समाल लिया हुआ है तो trader को भी अपनी presentation में मैंने बताया था कि 60% या 40% credit मिलेगा तो trader ने कहां से खरीदा हम यह नहीं देख रहे हैं trader को हर उस चीज का credit मिल जाएगा अगर वो unconditionally exempted item नहीं थे बहुत सारे कारोबार के स्थिती में एक जुलाई से पहले कुछ inputs थे वो जोब वर्क के लिए भीजे गए थे लेकिन वो अभी तक return नहीं हो पाया है एस ती में जब वो बन करके आएंगे जौब वर्क के कंप्रिशन के बाद में एक जुलाई के बाद जब से जीस्टी लाओ होगा तो स्यटी में treatment क्या होगा जीस्टी के अगर जौब वर्क के पास समान गया हुआ था अगर उसने जौब वर्क बने छे महिने में समान लोट उसको जितना उसने input tax credit on items पे लिया था जो उसने job worker के पास भेजा हुआ था वो credit reverse कलना होगा तो इसलिए जड़ा आगला सवाल है एक कारोबारी है जिन्होंने कहा कि मैंने अपने जो सामान है वो एक जुलाई से पहले बेचे उनके उनकी इन्वाइसे जो थी उनको भी रेज किया और उसमें जो टीडियस करेक्वार्मेंट थी उसके मुताविक हमने टीडियस काटा ले इसलिए जब आप पेमेंट करेंगे तो टीडियस नहीं लगेगा क्यूंकि टैक्सेवरल अक्टिविटी जीडियस रजीम चुरूओने से पहले ही हो गई सर आपने प्रेजेंटेशन में जो इन्पुट टेक्स क्रेडिट है उसको कैरी फॉरवर्ड करने के जो तरीके हैं उस पर डिटेल से बताया लेकिन एक जुलाई से पहले अगर किसी एजेंट के पास मेरे जो सामान या फिर जो कैपिटल गुड्स हैं वो पड़े हुए हैं त कि एजेंट को क्रेडिट मिलेगा कुछ अगर वो स्टीसफाई करेगा जो कि SGST रूूल में मेंशन हैं वो बह機 कंडिशन है कि एजेंट रेजिस्टर होना चाहिए PGST में प्रिंसिपल और एजेंट दोनों स्टाul डिक्लीयर करें प्रिंसिपल बताएगा कि है ऐजेंट के प को भी credit मिलेगा अब इस service sector से जुड़ा एक सवाल है सर बहुत सारे लोग services में deal करते हैं जो advance में उन्होंने service tax pay कर दिया है work contract services के लिए लेकिन जो supply है वो एक जुलाई के बाद आ रही है तो फिर ऐसे में जो GST का treatment है वो कैसे किया जाएगा जितनी service आप GST regime के बाद देंगे उससे related आपको tax देना है अगर आपने पहले ही advance payment कर दिया है tax का तो service tax में आज advance पे भी tax लगता है तो ऐसी situation हो सकती है कि जहाँ पे आपको advance पहले मिल गया हो तो आपने tax भी पहले दे दिया हो लेकिन service हो सकता है आप बाद में दे तो service आप उससे पहले related अगर आप tax पहले ही दे चुके हैं तो GST में service देने के बावजूद भी आपको tax नहीं देना है क्योंकि उससे related tax पहले ही आ गया है Credit को लेकर के एक सवाल है कि I had to make and send a credit reversal due to the non-payment prior to the 1st of July 2017 उसके बाद में अगर payment एक जुलाई के बाद आ रही है तो फिर क्रेडिट को आप allow करेंगे Law में provision है कि ऐसी situation में credit allow करेंगे क्योंकि आज भी प्रवधान है service tax law में standard credit rules में कि अगर आपने credit लिया था आपको non-payment की वज़े से reverse कलना पड़ा जब आप payment कलते हैं फिर credit मिलता है ऐसा ही प्रवधान हमने transitional rule में भी किया हुआ है transition पर अंतिम सवाल हमारे पास है मेरे जो old contract है वो revise हो गया है उसकी जो कीमते हैं उसमें भी बदलाव आगया है तो क्या GST के ताहर जो treatment है उसमें भी कुछ बदलाव आएगा अगर आपका contract जो है उसकी value बढ़ रही है तो आपको बढ़ी हुई कीमत पर GST देना होगा क्योंकि बढ़ी हुई value को हम GST में supply मानेंगे और अगर आपका downward revision हो रहा है तो उसमें आप credit note दे सकते हैं और जो credit note का treatment है व हमें आए हुए है Twitter पे और बहुत सारे मीडिया के बंद हुए हमारे साथ इस वक्त हैं तो अगर आप इजाज़त दें तो हम social media के सवाल और मीडिया के लिए इस session को open कर सकते हैं तो पहले चलिए मैं Twitter से ही शुरू करता हूँ इससे इसके बाद अगर कोई media के बंद हुए है अगर किसी के अपने नाम पे पैन है तो क्या बिजनिस के कारोबार के नाम पर भी पैन लेना ज़रूरी है जिस टीक दहत अगर वो individual proprietor है तो उसी खुद के पान नंबर पे ही उसको business का registration मिल सकता है इंडिविडियोल अगर प्रोप्राइटर से पैन लेकिन अगर company है तो company का उसको अलग पान नंबर लेना होगा और इनकी तो पार्टनर्शिप फर्म पार्टनर्शिप फर्म में कही नाम पेन है जिस नाम में आप बिजनस करें उस नाम में का पहन ज़रूरी है जिए गुर प्रोप्राइटर से जुड़ा हुआ है देश के कई शहरों में बड़े कपड़ा व्यापारी जो हरताल पर है उनके स्टॉक जो उनके पास रखा हूँ गोदाम में उसको लेकर ही शायद ट्रांशिशन की दिक्कत उनको आ रही है क्या सरकार ने इस बारे में उनसे बात की है या बातशीत करने का कोई रादा रहता है लेकि ऐसा है कि जैसे बताया कि जो एक्जेम्ट कॉमोडिटी थी आप पर जब आप नए रेजीम में आएंगे पहली बार टैक्स लग रहा है लेकिन उसके उपर क्योंकि पहले टैक्स था ही नहीं कपड़ के उपर और अब जी एस टी में पहली बार बना है तो जब पहले टैक्स आप नहीं बढ़े थे मानलो कोई व्यापारी के पास बहु आइटम पहली बार अगर टैक्स में आ रही है तो पहली बार तो उनको टैक्स बढ़ना ही है 5 परसंट एक सवाल ट्विटर पर है शुबहदीप मजूमदार का वो जाना चाहते हैं कि मैं एक IT सर्विसेज पूरे देश में देता हूं और मेरा जो आफिस है वो केवल मुंब पूरे देश को दे रहे है तो आपको जरूरी नहीं हर श्री में रेजिस्टर कराना लेकिन अगर आपकी और कोई ऑफिस सर्विसस देने वाली दूसरे किसी स्टेट में भी है जहां से भी आफ सर्विस का इन्वheus सरैस कर रहा है तो basic principle is कि जिस state में से आप माल बेच रहे हैं या जिस state में से आप service को supply कर रहे हैं उस state में आपको registration लेना होगा लेकिन यह जरूरी नहीं है कि एक जगह पर बैठके आप पूरे इंडिया को service दे सकते हैं computer की यहां बैठके आप IT की services पूरे इंडिया को दे सकते हैं लेकिन अगर आपकी एक ही office है पूरे इंडिया में तो फिर आपको एक ही जगह registration कराना है शेशर जी सर एक सवाल ये MRP को लेकर के जो आपने नियम बनाए कि MRP के लिए तो लेवलिंग कर सकते हैं साइट में तमाम कंपनियां और जो जो retailers हैं वो यह कह रहे हैं कि logistic बहुत problem है कि उसमें सब पे माल जो मेरा बचा हुआ उसमें मैं चिपका हूँ अगर वो नहीं चिपकाते हैं और रेट बढ़ जाते हैं ऐसे में क्या कुछ कारवाई हो सकते हैं लेकिन हमारी सबसे अपील होगी सब्यापारियों को कि इतना मुश्किल काम भी नहीं है इस्टिकर लगाना वो कर दे जितनी जल्दी उतना अच्छा है अगर मान लो बहुत बड़ी आइटेम है मास प्रोडक्शन की तो इमीजेटली कम से कम वो अपना रिवाईज MRP न्यूस्पेपर में तो चांप दे न्यूस्पेपर के माधियम से सब को इंफॉं तो कर दे कम से कम और उसके बाद जितना जल्दी हो सके वो MRP बदलने के स्टिकर्स जो है तो प्रोडक्शन के ओपर लगा दे हमारी वही विन प्रोड़ से अर्टिकूलर वही रखने वाई। रूल में लिखा हूँा है दिफ Colle के लिए वही वही पॉर्मेट वही पर्टिकुलर से उसमें जो पर्टिकूलर्स रिवर्स चार्ज के लिए वह बहरे जाएंगे और उसकाका कोई फॉर्मेट नहीं है जिоздß आज में इन्वाइस तभी इशू कलनी है जब आप अन्रजिस्टर्ट पर्सन से खरीद रहे हैं और अगर पांच अजार रुपे पर डे फ्रॉम वन और मोर परसन है तो मंधली इन्वाइस दे जारी कलनी है जी ट्विटर पर अगला सवाल रंगा स्वामी शेकर का है वो टेक्स्टाइल डीलर है उन्होंने कहा है कि जीस्टी से पहले वो बिल्कुल उन पर टैक्स नहीं लगता था और जो टैक्स फ्री इन्वाइस यूज करते थे लेकिन अभी पांच परसेंट जीस्टी लग रहा है तो क्या उन्हें क्लोजिंग स्टाउक पे इन्पूट टैक्स का क्रेडिट मिल सकता है उन्होंने भी पहले भी कोशन यहीं पूछा था प्रेजेंटेशन के दौरान भी कहा था कि क्योंकि टैक्स टाइल एक्जेम्टेट प्रोड़क्ट था उस पे कोई भी टैक्स आज नहीं लगा हुआ है ना तो वैट ना तो सेंटर लेक्स है तो उससे रिलेटिट इन्पूट टैक्स क्रेडिट का कोई प्रवधान लौ में नहीं है पूछ अमना सब्सक्राइब अगर मोबाइल बिल या क्र सर्विस टैक्स में क्या प्रोविजन है कि डेट ऑफ इशू ऑफ इन्वाइस और डेट ऑफ पेमेंट विचैवर इस अर्लियर तो अगर मेरे को एडवांस मिल गया तो पहले मिल गया इन्वाइस जारी करने से पहले तो जिस दिन एडवांस मिला उस दिन मेरी टैक्स लाइ invoice issue कलनी है जिस दिन आप माल बेच रहे हैं सर्विस के केस में प्रवधान है कि आपने service तो दी जिस दिन complete हुई उसके 30 दिन के अंदर आपको invoice issue कलनी है लेकिन अगर आपने 30 दिन के अंदर invoice issue नहीं की तो क्या होगा तो यह अगर आपने 30 दिन में invoice issue कल दी तो यह माना जाएगा कि जिस दिन आपने invoice issue की उसी दिन service दी थी और अगर आपने 30 दिन में नहीं की invoice issue तो फिर हम determine करेंगे कि आपने service किस दिन complete की थी तो अगर आपने 30 दिन में आपके example में आपका billing cycle 25 जून तक है invoice 10 जूलाई को issue हो रही है आपने payment भी पहले नहीं किया हुआ है जून में तो आप 10 जूलाई को जब आप invoice issue करेंगे तो liability GST किया है क्योंकि आप जो है date of provision of services date of issue of invoice so 10 जूलाई को मानते हुए GST लगेगा उस case सुमित सचदेव जी का सवाल है ट्विटर पे वो यह जाना चाह रहे है कि जो ariated drinks है हाला कि उन्होंने confirm नहीं किया rate of tax क्या है लेकिन अगर वो किसी रेस्ट्रा में इसको सर्व कर रहे हैं तो फिर GST का क्या होगा और उसमें कोई क्या credit भी उन्हें available होगा रेस्ट्राइंट में अगर वो ariated drinks सर्व कर रहे हैं तो उनको credit कैसे मिलेगा और उसका credit तो जब उन्होंने ariated drinks खरीदा होगा तो उसका credit उनको मिला होगा अब जब वो serve करेंगे तो वो एक bill issue करेंगे जिसके कि वो अपने customer से उसका GST चार्च करेंगा Let me give more clarification about it. Restaurant के उपर अगर non-AC है तो 12% rate है, AC restaurant है तो 18% है और अगर restaurant में liquor सव किया जा रहा है तो भी irrespective of whether it is AC और non-AC, 18% लगेगा अब सवाल यह कि अब की regime में है हम यह कह रहे कि जितने भी goods consume हो रहे है restaurant में उसके उपर जो भी GST लगा है उन सबका credit ले सकते है तो input tax credit आपको हर item का मिल सकता है ketchup की bottle आपने खरीदी या irritated drinks खरीदे उस सबका आपको वो मिल सकता है input tax credit सुरेश रंका यह जानना चाह रहे है कि as per service tax activated TIN मेरा जो है वो activate नहीं हो पाया है तो ऐसी स्थिति में क्या करूँ क्या मैं नया registration लूँ और ऐसी स्थिति में अगर मेरे पास पुरा पुराना stock पड़ा हुआ है तो उसका क्या होगा transition provision में ऐसा कोई प्रवधा नहीं है कि अगर आप migration करेंगे तभी आपको credit मिले अगर आप fresh registration भी apply कर रहे हैं migration पे नहीं जा रहे हैं तो भी आपको जब registration form बना है तो पुराना आपका registration number mention करना है आपको registration application तो चाया migration के माधियम से जाएं या नए registration के route से जाएं आपको trans one में information देनी है depending upon आप return के माधियम से जा रहे हैं stock के माधियम से जा रहे हैं जैसा हमने चल्चा किया था table 5, table 6, table 8 उस माधियम से आपको credit मिलेगा और जहां तक मिले को activate नहीं हुआ है तो आप जो है अपना business कर सकते हैं जैसा हमने कल भी चल्चा की थी एक उभोक्ता के तौर पर अगर मैं सवाल कर पाँ सार कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे किसी particular item पे कितना tax credit मिल रहा है या फिर जो invoice मेरे सामने आएगी उसमें मेरे उपर कितना tax charge किया गया है इंपू tax credit का मुझे लाब मिल रहा है नहीं एक उभोक्ता को कैसे पता चलेगा वो काम मुश्किल है वो उभोक्ता को पताल करना मुश्किल है उभोक्ता को तो इतना ही देखना है कि जो पहले का exercise duty और weight का मिला के कितना rate था इस item के उपर और अब GST में कितना आ रहा है तो हम इसके लिए अलग-अलग advertisement के द्वारा लोगों को बता रहे है कि पहले क्या incidence था आप क्या incidence है तो उभोक्ता को तो अपना total incidence ही देखना है तो मान लोग पहले का incidence 19% था अब 18% हो गया तो बोक्ता को 1% कमी होनी जीए लेकिन अगर वो माल थोड़ा महिंगा हो गया तो consumer के ना ask question कि ये महिंगा क्यों हुआ क्योंकि पहले भी 19% का incidence है और अब भी 18% है तो वो थोड़ा मुश्किल है वो पता करना consumer के लिए कि कितना input tax credit मिला कितना नहीं वो तंतर के लिए जरूरी है जानना कि बही कितना input tax credit इसको मिल सकता है और उसने लिया और उसके proportionate उसने price में reduction किया कि नहीं किया वो तंतर को पता हो रह सकता है consumer को करना थोड़ा मुश्किल होता है तो क्या उनको GST के अंतरगत registration कराना होगा actually जहां पे GTA है उसमें तो reverse charge का प्रवधान है कि जो है जो recipient है particular categories में उसमें उनको GST देना है लेकिन अगर वो consignment note issue नहीं कलते हैं और GTA नहीं है तो जो service provide कर रहा है उसी को tax देना है जी और कोई सवाल अगर media से है जी रक्षमन जी एक प्लीज microphone दे दे सर्मानली जी मेरा दिल्ली में मेरी company है और Bombay हम जाकर रुकते हैं वहाँ पर होटल में बिल चुकाते हैं तो वहाँ के input वहाँ जो tax चुकाते हूँ input tax credit के लिए Bombay में क्या register होना महराश्रा में register होना जरूरी होगा हमारा आपको registration लेना है वहाँ पर जहां से आप supply कर रहे हैं इस example में आप सिरफ होटल में जाके रह रहे हैं तो इसका place of supply महरास्टा ही है तो जो होटल है वो आपसे CGST और SGST चार्ज करेगा आपका महरास्टा में कोई registration है नहीं दिल्ली में registration तो आप उस credit को नहीं ले पाएंगे क्योंकि अगर वो IGST लगा होता तो आप credit ले सकते थे लेकिन क्योंकि CGST और SGST लग रहा है तो आप जो है उसका credit नहीं ले पाएंगे फाइनल इस प्रोग्राम में केवल दो मिनट बचे है श्री अडिया जैगर कोई closing comment आपकी तरफ से है मैं आप सबका धनिवाद करता हूँ कि इस कारेकरम को बड़ा अच्छा समर्थन आप लोगों ने दिया हमारी ये खोशिश है कि ये कारेकरम के जरिये हम देश के लाखो व्यापारियों और कारोबारियों तक पहुँण सके लाखो कंजूमर तक भी पहुँँच सके एक comment हमको जो मिला है वो ये है कि इस कारेकरम का जो timing है वो व्यापारियों के लिए अनुकुल नहीं है साड़े चार से साड़े पाद में व्यापारी ज़्यादा तर अपने वेखशाय में बिजी होते है तो उनके लिए हमारी विंती यह है कि इस कारेकरम का काफी repeat भी कुछ channel वगरा करने वाले है और उस repeat के time उनको देख सकते और वो नहीं तो भी यह पूरे कारेकरम हमारे YouTube पे अवेलेबल है WhatsApp से भी एक दूसरे को बेज रहे है YouTube का link तो आप YouTube से उसको निकाल के एक दूसरे को बेज सकते और जब भी आपको convenience हो अपने mobile phone में भी देख सकते और अपने computer में भी कभी भी देख सकते धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया राजयस सचेव श्रीयासमुकादिया जी महेंद सिंग जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और उपेंद गुप्ता जी आपका बहुत शुक्रिया इस कारेक्राम में वक्त निकालने के लिए और जो तमाम traders से और लोगों से सवाल मिले हैं उसका जवाब देने के लिए कल की जो class है वो composition और record keeping पर है वो 11 से 12 बजे इसी जगह फिर से हम करेंगे और आज के जो कारेक्राम का आप repeat टेलेकास DD News पर कल सुबह 9 से 10 के बीच में देख सकते हैं तो 9 से 10 वो प्रोग्राम देखिए और उसके बाद 11 से 12 यहां पर live national पर जाईए और composition और record keeping पर इस class में फिर से आप शामिल हो सकते हैं जाल GST की master class के दूसरे दिन सिर्फ इतना ही दीजे इजाज़त नमस्कार